हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं VACCINATION के बारे में। हमारी ये पूरी वीडियो कवर करती है कॉन्सेप्ट ऑफ VACCINATION को। इसमें हम सीखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ vaccines के बारे में, कितने तरीके की vaccine तैयार की जा। So Chinese and Egyptian people ये क्या करते थे, ये इंडिविजुअल्स को एक्सपोज कराते थे उन मटेरियल से जो मटेरियल उन्होंने स्मॉल पॉक्स के इंडिविजुअल्स से निकाला होता था। कोई स्मॉल पॉक्स का पेशेंट है जो धीरे धीरे रिकवर कर रहा है, उसकी स्किन पे जो आपके मार्क्स आते थे उस मार्क्स को वो स्क्रैच करके उसमें से जो मटेरियल था वो मटेरियल निकालते थे और इंडिविजुअल्स को उस मटेरियल से एक्सपोज करते थे। तो कभी कभार तो क्या होता था कि कुछ इंडिविजुअल्स को आपका स्मॉल लेवल का, माइल्ड लेवल पे स्मॉल पॉक्स हो जाता था, ठीक है। बट कभी कभार ऐसा भी देखा जाता था कि पर्सन जो है उसको आपका कोई भी सिम्टम्स नहीं आते थे, there was no symptoms of the small pox. So यहाँ पर आपके साइंटिस्ट निकल के आए EDWARD JENNER। इन्होंने क्या किया, इन्होंने इंटेंशनली जानबूझकर एक इनोक्यूलम तैयार किया। उस इनोक्यूलम को इन्होंने तैयार किया मटेरियल से जो मटेरियल इन्होंने इन्फेक्टेड पर्सन की स्किन से निकाला था। तो उस टाइम पर जैसे स्मॉल पॉक्स, प्लेग, कॉलेरा बहुत ज्यादा फैला हुआ था, ऐसे ही कैटल में होने वाली एक बीमारी थी काउ पॉक्स, ठीक है, ये भी वायरस की वजह से होने वाली एक बीमारी है। तो काउ पॉक्स का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म था वो क्या कहते हैं, जो भी आपका काउ पॉक्स से सफर करने वाले एनिमल्स थे, उन एनिमल्स की स्किन से उसने EDWARD JENNER ने इनोक्यूलम निकाला और उस इनोक्यूलम को उन्होंने क्या किया, इंडिविजुअल्स में डाल दिया। तो ये देखा गया कि उन इंडिविजुअल्स को आपका स्मॉल पॉक्स नहीं हो रहा था। दैट मीन्स काउ पॉक्स का जो मटेरियल है, काउ पॉक्स का जो स्ट्रेन है, यानी कि काउ पॉक्स का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है, वही आपका स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रहा था। तो यहीं से आ, लेकिन उस समय EDWARD JENNER जो थे, ऑफ कोर्स उनको ये नहीं पता था, उनको इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं थी डिजीज और माइक्रोब्स की, बट उन्होंने ये इंटेंशनली किया। तो इनके काम को ऑनर करने के लिए, अब इनके काम ने क्या किया, बड़ा ही एक रेवोल्यूशनरी चीज निकाल के ले आई। सो इनके काम को ऑनर करने के लिए LOUIS PASTEUR ने EDWARD JENNER को ही आ, क्या कहते हैं, फादर ऑफ VACCINATION का, का नाम आ, दे दिया, या फिर आप कह सकते हैं कि वहाँ से VACCINATION टर्म निकल के आया। एक्चुअली में VACCINATION का जो शब्द है वो आपका ये जो दो टर्म है इसमें, ये जो वैका टर्म है इसका मतलब होता है काउ। तो ये काउ पॉक्स का जो मटेरियल था उससे उन्होंने इनोक्यूलम तैयार करके इंडिविजुअल्स को दिया और इंडिविजुअल्स में देखा गया कि उनको स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट उनकी बॉडी में इम्यूनिटी आ गई है, उनको स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन नहीं हो रहा था। तो वहाँ से LOUIS PASTEUR ने VACCINATION टर्म जो है वो कॉइन किया और LOUIS PASTEUR ने उसके बाद जो है vaccinations को बहुत ज़्यादा ब्रॉड लेवल पे डेवलप कराया, डिफरेंट डिफरेंट तरीके की vaccines तैयार करी और ये कॉन्सेप्ट निकल के आया कि अगर हम किसी कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म को किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर डालते हैं तो वो स्पेसिफिक लिविंग ऑर्गेनिज्म उस पर्सन के अंदर स्पेसिफिक इम्यूनिटी प्रोवाइड करके चला जाता है। तो अगर हम यहाँ से अब vaccine की डेफिनेशन पढ़ें तो vaccine बेसिकली क्या है, अगर आप vaccine की डेफिनेशन को देखें तो vaccine क्या है, vaccine is a suspension of a weak live और attenuated form of microorganism. ठीक है, सो vaccine क्या है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म का सस्पेंशन तैयार किया जाता है। और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन होता है? जो आपका डिजीज कॉजिंग होता है। तो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म का अगर हम एक सस्पेंशन तैयार करें, अब उसके अंदर हम जो पैथोजन यूज करते हैं वो हो सकता है बहुत वीक फॉर्म में हो, हो सकता है वो लाइव हो, हो सकता है वो एटीन्यूएटेड फॉर्म में हो, हो सकता है वो किल्ड फॉर्म में हो। तो अगर आप किसी भी रूप में आप अगर इस पैथोजन का एक सस्पेंशन तैयार करते हैं तो उसके लिए उन्होंने उस सस्पेंशन को उन्होंने क्या टर्म दे दिया, LOUIS PASTEUR ने vaccine. ये vaccine टर्म जो है ये आपका EDWARD JENNER की, ये जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, this experiment was based on cowpox. ठीक है, काउपॉक्स, अ, का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है ये उन्होंने मटेरियल स्क्रैप ऑफ करके उसका इनोक्यूलम तैयार करके इंडिविजुअल्स को दिया और इंडिविजुअल्स के अंदर देखा गया कि they got immunised और they got, um, capacity to fight with the smallpox. तो उन लोगों को स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन नहीं हो रहा था, बल्कि आसपास के जो बाकी के लोग थे उनको स्मॉल पॉक्स हो रहा था। So even when they were in contact with the other people who were suffering with smallpox, they got immunised. कैसे उनको इम्यूनिटी मिल गई? क्योंकि उनके अंदर उन्होंने क्या कर दिया था, स्मॉल पॉक्स की जगह पर जिनको स्मॉल पॉक्स तो आसपास था ही फैला हुआ, उन पर्सन के अंदर उन्होंने काउ पॉक्स का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है वो उन्होंने, अ, इंट्रोड्यूस करवा दिया था। ठीक है, और वो उन्होंने यूजुअली पाउडर के फॉर्म में इंट्रोड्यूस करवाया था। सो, इस तरीके से आपका वैक्सीन्स का जो है वो आपका कॉन्सेप्ट निकल के आया धीरे धीरे। और vaccine के निकलने के बाद एक टाइम पर जो आपके, अ, वर्ल्ड वाइड बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ थी जो आपका बहुत ही ज़्यादा फियरफुल मानी जाती थी। प्रैक्टिकली अभी ह्यूमन हिस्ट्री से अगर हम बात करें पोलियो की, ठीक है, तो ये जो है आपका वो अब एक तरफ आप समझ सकते हैं कि खत्म ही हो चुकी है। पिछले 20 सालों में आपका यूएसए के अंदर कोई भी आपका पोलियो का केस नहीं आया है। क्यों? It is just because of the vaccine. तो vaccine कॉन्सेप्ट ने ह्यूमन हिस्ट्री में मौजूद बहुत सारी डिजीजेस का अस्तित्व ही खत्म कर दिया। उनमें से बहुत सारी डिजीजेस हैं जो अब पहले एक टाइम पे बहुत हुआ करती थी। तो जैसे हम बात कर रहे हैं पोलियो की, तो पोलियो एक तरीके का क्रिपलिंग डिसऑर्डर है जिसके अंदर क्या होता है, हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड होती है और हमारा जो ब्रेन स्टेम होता है, हमारे ब्रेन स्टेम और हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड है उसके अंदर जो आपकी मोटर नर्व होती है, ये मोटर नर्व को ये पोलियो कॉज करने वाला वायरस जो है ये डैमेज कर देता है। तो जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे जो लिम्स होते हैं, हमारे हाथ पैर होते हैं, वो क्रिपल हो जाते हैं, यानी कि लाचार से हो जाते हैं। आपका जो मोटर कोऑर्डिनेशन होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो ये बहुत हुआ करता था, बच्चों में बहुत हुआ करती थी पोलियो की बीमारी। पर धीरे धीरे क्या हुआ, पोलियो का भी VACCINATION स्टार्ट हुआ, पोलियो अभियान, इंडिया में भी पोलियो अभियान चला है और कि-, कितने सालों से इंडिया के अंदर भी पोलियो के केसेस नहीं आ रहे हैं। भारत से भी आपका ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि पोलियो जो है वो एब्सोल्युटली एबॉलिश हो चुका है। सो देखिए, this shows the importance of vaccine.
तो ये टर्म हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है because इस टर्म ने बहुत सारी ऐसी डिजीजेस हैं जिसको ह्यूमन हिस्ट्री से गायब ही कर दिया। तो जब हम बात कर रहे हैं वैक्सीन्स की तो अब हम बात कर लेते हैं क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं एक vaccine के अंदर। पहली कैरेक्टरिस्टिक जो किसी भी vaccine में होती है वो ये होती है कि vaccine जो है आपका it should provide protection against the infected pathogen. क्योंकि आप vaccine जब बना रहे हैं तो उसके अंदर आप किसी पैथोजन का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज ये होनी चाहिए आपके vaccine के अंदर कि it should provide effective protection against pathogen. जो भी हमारा इंटेंटेड पैथोजन है उसके अगेंस्ट वो हमें इफेक्टिव प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे, ठीक है। मतलब जब आप किसी भी vaccine को ले रहे हो तो आप vaccine को ले रहे हो आपकी बॉडी को उस पर्टिकुलर पैथोजन से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए, ऐसा ना हो कि वो पैथोजन ही आपकी बॉडी के अंदर इन्वेजन स्टार्ट कर दे। सो पहली चीज तो ये मेक श्योर की जाती है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ vaccine के अंदर कि that vaccine must ensure that it should provide effective protection against the intended pathogen. दूसरी चीज जो हमारी vaccine के अंदर होनी चाहिए वो ये कि vaccine जो है वो हमें लॉन्ग टर्म प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे। ये जो भी हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है कुछ सालों का हो। So protection should last for several years, ये इसकी सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स है। थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स ये होनी चाहिए, साफ सी बात है, अगर हम vaccine का कॉन्सेप्ट इतना यूज कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है ये बहुत सारे लोगों को चाहिए होगा, एक लार्ज पॉपुलेशन को vaccine की जरूरत होगी, तो vaccine को जो है बहुत ज्यादा अफोर्डेबल होना चाहिए इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिकली। तो vaccine जो है वो इकोनॉमिकली फिसिबल होनी चाहिए, इसको बनाना जो है वो मैन्युफैक्चरर के लिए इकोनॉमिकली फिसिबल होना चाहिए, आसान होना चाहिए इसको बनाना। अगर इसको बनाने में आपका इकोनॉमी वाइज थोड़ा सा टेंशन होगा या थोड़ा सा ज़्यादा ये एक्सपेंसिव पड़ेगा तो it will be difficult to reach out to the many million and billion peoples. So it should be economically feasible to produce. इसकी जो तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स है। और चौथी कैरेक्टरिस्टिक्स, लास्ट कैरेक्टरिस्टिक ये होनी चाहिए कि vaccine जो है वो हमारी शुड बी स्टेबल। अगर आपकी vaccine आपने बनाई है इतनी मेहनत करके, अगर वो आपकी स्टेबल नहीं रहती है स्टोरेज के दौरान तो वो आपका सारा काम जो है वो बेकार हो जाएगा। तो आपकी vaccine जो है क्या होनी चाहिए, should be stable on storage as well as होना चाहिए। जब आप उसको ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग साइट से आप उसको वेयर हाउस तक पहुंचा रहे हैं तब भी आपका वो स्टेबल होनी चाहिए। उसके बाद जब आप उसको यूज कर रहे हैं, यूज करने तक वो क्या रहनी चाहिए, स्टेबल रहनी चाहिए। तो ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए हमारी vaccines के अंदर। यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ vaccines की। तो हमारे पास जो सबसे पहली vaccine आती है, vaccine आप अलग-अलग तरीके से तैयार कर सकते हैं। सबसे पहली vaccine हम तैयार कर सकते हैं लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल करके, यानी कि इस vaccine को बनाने के लिए हम जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज कर रहे हैं वो कैसा है, वो जिंदा है। तो लाइव माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आप इस vaccine को बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इस vaccine को आप कहें कि ये vaccine उन पैथोजेंस के लिए या उन डिजीजेस के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है जो पैथोजन बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होते हैं, बहुत ही ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग होते हैं। So it is not appropriate. तो आप हल्की फुल्की डिजीजेस के लिए लाइव vaccine तैयार कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपकी कोई डिजीज है जो ज्यादा लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है, तो उसका जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होगा वो भी उतना ज्यादा खतरनाक नहीं होगा, तो उसको बनाने के लिए आप लाइव टाइप ऑफ vaccine तैयार कर सकते हैं, but it is not appropriate for life threatening diseases, उसके लिए हम इसको यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो लाइव vaccine को लाइव क्यों कहा गया? Because इसके अंदर जो आपने पैथोजन यूज किया है वो जिंदा है, वो लाइव है। जो दूसरी तरीके की होती हैं वो होती हैं आपकी एटीन्यूएटेड। एटीन्यूएटेड का मतलब होता है लोअर डाउन कर देना। देखिए जो वायरस होते हैं उनके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है वायरुलेंसी, ठीक है। वायरस की वायरुलेंसी का मतलब ये है, वायरुलेंसी का मतलब होता है कैपेसिटी टू हार्म या एबिलिटी टू हार्म। तो आप अगर किसी तरीके से उस वायरस की या उस पैथोजन की जो कैपेसिटी टू हार्म, सॉरी, अगर कुछ ऐसा ट्रीटमेंट आप करें जिससे आप उस पैथोजन की वायरुलेंसी को कम कर दें और उसके बाद उसको आप vaccine के अंदर डालें, तो उससे तैयार vaccine कहलाएगी एटीन्यूएटेड vaccine. यानी कि इसमें जो ऑर्गेनिज्म रहेगा वो लिविंग तो होगा, इस एटीन्यूएटेड vaccine में भी जो ऑर्गेनिज्म आप पैथोजन यूज करते हैं वो लिविंग होता है, बट उसकी जो वायरुलेंसी होती है वो वायरुलेंसी जो है वो हमने क्या कर दी होती है, रिड्यूस कर दी होती है, और उसकी रेप्लिकेबिलिटी भी रिड्यूस कर दी जाती है। कैसे रिड्यूस की जाती है? उसमें हम क्या करते हैं, कुछ ट्रीटमेंट किए जाते हैं, कुछ उसका हीट ट्रीटमेंट कर दिया, जैसे हमने लिविंग माइक्रोब लिया, कैसे हमारी एटीन्यूएटेड vaccine तैयार होगी, लिविंग माइक्रोब लेंगे तो लिविंग माइक्रोब की प्रॉपर्टी होती है वो बढ़िया तरीके से रेप्लिकेट करता है और बढ़िया तरीके से फिर वो अपनी वायरुलेंसी को शो करता है, है ना, अपना हार्म करना चालू करता है। तो अगर आप इसको एटीन्यूएट बनाना चाहते हैं तो आप इस लिविंग माइक्रोब का ट्रीटमेंट कर दीजिए, या तो आप इसे हीट दे दीजिए। तो हीट देने से भी क्या होता है, हीट देने से इसके अंदर की जो रेप्लिकेटिंग प्रॉपर्टी होती है और जो इसकी वायरुलेंसी होती है वो रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। या आप इसमें कोई केमिकल ट्रीटमेंट कर दीजिए, तो केमिकल ट्रीटमेंट करने से भी इसकी वायरुलेंसी थोड़ी सी लोअर डाउन हो जाती है। सो एटीन्यूएटेड vaccine हम टिपिकली जो है वो uh, जो माइल्ड फॉर्म की डिजीजेज होती हैं उनके लिए हम इनको यूज करते हैं। अब बात करते हैं तीसरे तरीके की vaccine जो होती है, किल्ड vaccine. किल्ड vaccine के अंदर जो पैथोजन होता है, नाम से समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, इसके अंदर जो हम माइक्रोब यूज करते हैं वो किस फॉर्म में होता है, वो किल्ड फॉर्म में होता है, या फिर कहें वो आपका कंप्लीटली डेड माइक्रोब हम लोग इसमें यूज करते हैं। अब चूंकि वो डेड है तो वो कोई भी हार्म नहीं पहुंचा सकता, ठीक है। उसका जो होस्ट होगा, होस्ट को उसका जो हार्म होगा वो ना के बराबर होगा, वो कुछ हार्म नहीं पहुंचा सकता। तो उसको डेड कैसे किया जाता है, उसमें कुछ फिजिकल और केमिकल ट्रीटमेंट कर दिए जाते हैं। तो फिजिकल और केमिकल ट्रीटमेंट करके आप क्या करते हैं, आप उस माइक्रोब को किल कर देते हैं, उसे डेड कर देते हैं। तो उसके बाद क्या होता है, जब वो डेड हो जाता है तो वो आपका ना ही रेप्लिकेशन के लिए कैपेबल बनता है और ना ही वायरुलेंसी के लिए कैपेबल बनता है। So it is incapable of replication and virulency. तो इस किल्ड vaccine का इस्तेमाल हम करेंगे जो हमारी बहुत सीवियर डिजीजेज होती हैं या हमारी जो लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेज होती हैं। सो सीवियर डिजीजेस और लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस के अगेंस्ट अगर आपको VACCINATION तैयार करना है तो उन वैक्सीन्स में हम लोग प्रेफर करते हैं हम किल्ड टाइप की वैक्सीन्स बनाना, क्योंकि इसमें क्या होता है, ये गारंटी रहती है कि ऑर्गेनिज्म के अंदर जब आप उस vaccine के थ्रू उस पैथोजन को डालेंगे तो वो पैथोजन चूँकि किल्ड फॉर्म में है, डेड फॉर्म में है, तो वो हमारे होस्ट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। सो जितनी भी लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेस हैं या आपकी सीवियर डिजीजेस हैं, उन डिजीजेस के अंदर हम लोग VACCINATION करने के लिए जो vaccine का टाइप प्रेफर करेंगे वो हम किल्ड टाइप ऑफ vaccine तैयार करेंगे। ओके, फिर हम बात करते हैं हमारी fourth type of vaccine, extract vaccine. Extract vaccine का मतलब क्या है, इसमें आपने vaccine जो है वो कहीं से एक्सट्रैक्ट करके बनाई है, यानी कि इसमें हम क्या करते हैं, पूरा का पूरा होल ऑर्गेनिज्म नहीं लेते हैं, ऑर्गेनिज्म का एक फ्रेगमेंट हम लोग चूज कर लेते हैं। ऑर्गेनिज्म लिया, उसका हमने एक मटेरियल ले लिया, ठीक है, जो उसकी डिस डिस्टर्प्टेड सेल होगी, उस डिस्टर्प्टेड सेल में से या उसकी जो लाइस्ड सेल होगी उसमें से हम एक मटेरियल आइसोलेट कर लेंगे। उस मटेरियल को या उस आइसोलेटेड मटेरियल को ही आप एक्सट्रैक्ट कह सकते हैं। तो उस मटेरियल को आइसोलेट करेंगे और उसको हम लोग यूज करेंगे। सो यहाँ पे we are not using the whole micro organism, यहाँ पर होल माइक्रोब का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, यहाँ पे उस ऑर्गेनिजम्स का एक मटेरियल निकाल लिया जाता है और उसको यूज किया जाता है। जो हमारी इस एक्सट्रैक्ट टाइप की vaccine होती है, इसको हम लोग बेसिकली प्रेफर करते हैं, ये मोस्ट सूटेबल होती हैं उस तरीके की इम्यूनिटी प्रोवाइड करने के लिए जो आपका जो हमारी ये होती है ना किल्ड वैक्सीन्स, तो किल्ड वैक्सीन्स में भी ये रिस्क होता है कि वो ऑर्गेनिजम्स को नुकसान पहुँचा सकती हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम उसी किल्ड ऑर्गेनिज्म में से एक्सट्रैक्ट निकाल लें तो होस्ट को कोई गारंटी है कि होस्ट को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, क्योंकि उसके अंदर कोई भी आपका किसी भी प्रकार का कोई ऑर्गेनिज्म का पूरा का पूरा मटेरियल तो है नहीं, तो वहाँ पर हम एक्सट्रैक्ट vaccine यूज कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं हमारी रिकॉम्बिनेंट vaccine की। सो रिकॉम्बिनेंट vaccine, अब रिकॉम्बिनेंट vaccine क्या है? ये पॉसिबल हो पाया है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी टेक्निक की मदद से। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी टेक्निक में क्या किया जाता है, जो माइक्रोब है हमारा, उस माइक्रोब की वायरुलेंसी को चेंज किया गया है। तो अगर हम ऐसा कुछ करें कि वो माइक्रोब की वायरुलेंसी को हम चेंज कर दें, कैसे? वायरुलेंसी उसके अंदर किसी जीन की वजह से हो रही होगी, अगर हम उसका वो जीन जो है वो ऑल्टर कर दें या उसे हम रिमूव कर दें तो उस जीन की वजह से उस माइक्रोब के अंदर की वायरुलेंसी भी गायब हो जाएगी और ना ही वो रिप्रोड्यूस कर पाएगा। तो उस माइक्रोब के अंदर वायरुलेंसी और रिप्रोडक्शन के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल थे, अगर हम मॉलिक्यूलर बायोलॉजी टेक्निक का इस्तेमाल करें और उसके अंदर के वो जीन्स को हम लोग हटा दें या उसको चेंज कर दें, तो वो माइक्रोब अब ना ही वायरुलेंट हो पाएगा, ना ही वो आपका रेप्लिकेट कर पाएगा। वो सिर्फ और सिर्फ कैसे काम करेगा, as a photograph of that virus और, और एन बैक्टीरिया और पैथोजन। तो हमारा इम्यून सिस्टम उसको रिकॉग्नाइज करेगा और एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेगा और हमारी बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन्स को देखते हैं। उसके बाद हमारी आती है लास्ट हमारी जो टाइप ऑफ वैक्सीन्स है वो है हमारी डीएनए वैक्सीन्स। डीएनए वैक्सीन में क्या किया जा रहा है, डीएनए वैक्सीन के अब को बनाने के लिए जो होस्ट होता है उस होस्ट के अंदर हम जो पैथोजन होता है उसका, अ, डीएनए निकालते हैं और उसका डीएनए नेकेड कर देते हैं। उसके बाहर का जो भी मेम्ब्रेन है उसको सबको हटा के डायरेक्ट नेकेड डीएनए को होस्ट के अंदर हम इंट्रोड्यूस करवाते हैं। सो, इसमें क्या होगा, आपका जो होस्ट है उसके अंदर ऑर्गेनिज्म नहीं जा रहा है, जो पैथोजन है उस पैथोजन का डीएनए जा रहा है डायरेक्ट। ठीक है, तो उस डीएनए को हम उस, अ, पैथोजन से पहले एक्सट्रैक्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल के लिए आपका एक डिजीज है, अ, मान लीजिए आपका कोई भी एक वायरल डिजीज है, उस वायरल डिजीज का जो भी कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म होगा, जो उसका पैथोजन होगा, उसका डीएनए जो है वो एक्सट्रैक्ट कर लिया जाएगा। तो डीएनए एक्सट्रैक्ट करने के बाद उस डीएनए को होस्ट के अंदर डाला जाएगा। ठीक है, तो अब इसमें ऑब्जेक्टिव हमारा ये है कि होस्ट सेल जो है वो उस नेकेड डीएनए को लेगा और जीन्स को एक्सप्रेस करेगा। ठीक है, जो उसके पैथोजन प्रोडक्ट के जीन्स थे उसको एक्सप्रेस करेगा। डीएनए, अ, वैक्सीन जो है वो स्टिमुली, जब डीएनए आपका जाता है होस्ट के अंदर, तो जो ये इम्यूनिटी आपका प्रोवाइड करता है होस्ट के अंदर, वो इम्यूनिटी जो होती है वो लॉन्ग लास्टिंग होती है as compare to the other method. आपने जितनी भी अभी ऊपर वैक्सीन्स पढ़ी हैं वो भी आपकी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी प्रोवाइड करती हैं, पर उसमें अगर हम बात करें डीएनए वैक्सीन्स की, तो डीएनए वैक्सीन में हम क्या कर रहे हैं, पैथोजन को ना डालकर पैथोजन के अंदर जो डीएनए है जिसकी वजह से उसकी, अ, प्रॉपर्टी है, उस डीएनए को हम उसके होस्ट के अंदर डाल रहे हैं। तो होस्ट क्या कर रहा है, जो इम्यूनिटी शो कर रहा है वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग रहेगी, उसके अंदर की जो इम्यूनिटी रहेगी। ठीक है, तो यहाँ तक हम लोगों ने types of immunity, types of vaccine हम लोगों ने क्लियर कर लिया है। अब हम इसके आगे देखते हैं, एक टर्म आता है हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड का मतलब आप लोगों को समझ में आता होगा। हर्ड मतलब क्या है, देखिए जैसे आपके पास क्या है, समझ लीजिए आपके पास एक, बहुत सारे आपके पास फ्लावर्स हैं, ऐसे समझिए इसको, आपके पास एक बुके है जिसके अंदर नंबर ऑफ फ्लावर्स हैं, आपके पास एक गुच्छा है फूलों का, ठीक है, दिस इज अ बुके। इसके अंदर आपके पास let's say you have many flowers, लेकिन इसके अंदर एक फ्लावर है जो आपका, या लेट्स से दो फ्लावर हैं आपके, ये जो डिफरेंट कलर से मैंने बनाए हैं, ये जो है आपके ये खराब हो चुके हैं, ठीक है, दे आर रॉटन।
और बाकी जो आपको ये दिख रहे हैं रेड कलर से, ये वाले जो फ्लावर्स हैं ये आपके फ्रेश हैं, ये जो रेड वाले फ्लावर्स हैं। तो इस फ्लावर्स के ग्रुप में अगर हम नजर डालेंगे तो जो ये दो हमारे खराब फ्लावर्स हैं, मुझे ये इतने सारे फ्रेश रेड फ्लावर्स में नजर नहीं आएँगे, ठीक है। तो अगर मैं ये बुके किसी को देने जाऊँगी, खरीदने जाऊँगी, तो मुझे अगर मैं देख रही हूँ, एक नजर देख रही हूँ, तो मुझे मैं नेग्लेक्ट कर दूँगी उन दो रॉटन फ्लावर्स को और मैं ये बुके परचेज कर लूँगी। तो मेरे इस इवेंट से आपको क्या समझ में आ रहा है? मेरे आपको ये समझ में आ रहा होगा कि मैंने इन दोनों को इग्नोर कर दिया। तो हर्ड इम्यूनिटी ऐसा कॉन्सेप्ट है, एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें क्या है, ये यहाँ पे जो फ्लावर्स हैं ये इंसान है, समझ लीजिए ये एक पॉपुलेशन थी ह्यूमन की, ठीक है। अगर आपके इस ह्यूमन पॉपुलेशन में 100 इंडिविजुअल्स थे, उन 100 में से आपका 80 इंडिविजुअल्स जो थे आपके, उन्होंने इम्यूनिटी, उनके अंदर VACCINATION था, उनको VACCINATION करवा रखा था, तो दे हैव दिस इम्यूनिटी. लेकिन जो बचे 20 थे वो आपके, उनके अंदर इम्यूनिटी नहीं थी, उनको VACCINATION नहीं दिया गया था, दे वर नॉट इम्यूनाइज्ड। तो जब वो पैथोजन आता है तो वो पैथोजन फाइंड नहीं कर पाता है। जब वो एक पॉपुलेशन में ढूंढता है कि इस पॉपुलेशन के अंदर तो सौ में से अस्सी, यानी कि मोर देन आपका सिक्सटी परसेंट जो इंडिविजुअल्स हैं दे दे आर इम्यूनाइज्ड, मैं उनके बॉडी में जाऊँगा तो मैं इन्वेड कर ही नहीं पाऊँगा, ठीक है ना, क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर तो VACCINATION हुआ हुआ है, दे आर इम्यूनाइज्ड. तो वो ये फाइंड फाइंड आउट नहीं कर पाता है कि मेरे लिए सुटेबल कैंडिडेट कौन है, कौन है जो नॉन इम्यूनाइज्ड है। तो वो क्या करता है, उस एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन को के लिए रेजिस्टेंस बना देता है, वो उस पॉपुलेशन पर जाता ही नहीं है अटैक करने के लिए। तो इस प्रकार की इम्यूनिटी को हर्ड इम्यूनिटी कहा जाता है। यानी कि आप समझ गए होंगे, हर्ड इम्यूनिटी एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें आपका एक पूरी पॉपुलेशन में जो इंडिविजुअल्स होते हैं उनमें से वो इंडिविजुअल्स जो वैक्सीनेटेड नहीं भी हैं वो भी आपका इम्यूनाइज्ड हो जाते हैं। ऐसा ही केस आप कोरोना को लेके समझ सकते हैं। कोरोना में अगर हम शुरू में बीच में जब कोरोना का सेकंड लहर आया हुआ था तो हम ये सुन रहे थे कि अगर आपके दस लोग हैं, there are ten people, ten people में से अगर लोगों ने भी आपका vaccine लगाई हुई है तो पाँच तो अपने आप ही बच जाएँगे, दीज फाइव आर वैक्सीनेटेड, ठीक है, and these five these are non vaccinated. लेकिन अगर पाँच ने vaccine लगाई है तो ये पाँच जो है ये इनको कौन सी इम्यूनिटी मिल जाएगी, इनको मिल जाएगी हर्ड इम्यूनिटी। क्यों? क्योंकि जब वो कोरोना का वायरस आएगा तो वो कोरोना का वायरस इस लार्ज पॉपुलेशन में से, लेकिन देखिए इनकी संख्या ज्यादा होनी चाहिए, जो नॉन वैक्सीनेटेड है, सॉरी जो वैक्सीनेटेड है उनकी संख्या ज्यादा होनी चाहिए, तभी आपका वायरस जो है ये डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। अब if there are only few person who are non vaccinated, right, तो लार्ज पॉपुलेशन वाले लोग जो हैं आपके वो वैक्सीनेटेड हैं, तो कोरोना वायरस क्या करता है, जो इक्के दुक्के रह भी जाते हैं नॉन वैक्सीनेटेड, उनको वो फाइंड आउट नहीं कर पाता है, उसको लार्ज पॉपुलेशन में ज्यादातर लोग जो है वो वैक्सीनेटेड नजर आते हैं। तो जो रिमेनिंग पीपल हैं, those who are not vaccinized, they got herd immunity. But herd immunity की भी अपनी एक लिमिटेशन है, अपनी एक रेस्ट्रिक्शन है।
अगर आपके जो नॉन वैक्सीनेटेड लोग हैं उनकी संख्या ज्यादा होने लग जाएगी, तो अगर उनको इन्फेक्शन होगा so they will spread that, uh, that infection to the other non-vaccinated people. So this was all about, uh, the, uh, vaccine and the vaccination. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। इसके आगे का हम लोग हमारी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप लोग इसको रिवीजन करिएगा, इसको अच्छे से देखिएगा। अगर आपको कोई डाउट्स होंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching this video.